समझिए आप अपनी मम्मी के साथ बाजार गए कुछ सामान खरीदने। अब आप क्या खरीदोगे वो टोटली डिपेंड करता है कि आपकी मम्मी को क्या पसंद है, आपको क्या पसंद है उस पर कुछ भी डिपेंडेंट नहीं है, सब के सब मम्मी पे डिपेंडेंट है। मम्मी को जो पसंद आया वही खरीदना पड़ेगा, आपको जो पसंद आया वो आप खरीद ही नहीं सकते। अब ऐसा आपके साथ हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, लेकिन जेनेटिक्स में ऐसा पक्का होता है। टॉपिक का नाम क्या है? टॉपिक का नाम है maternal effect. So guys welcome back to my channel Bansal Biology. आज के वीडियो में हम Maternal Effect के बारे में देखने वाले हैं। अगर हम यहाँ पर देखें, अब ऐसी कंडीशन होती कैसे है, देखो अगर हम नॉर्मली देखें तो हमारे पास एक एग होता है, एग के पास क्या होता है, न्यूक्लियस होता है, न्यूक्लियस में क्रोमोसोम्स होते हैं। और यहाँ पर क्या होता है, एक स्पर्म होता है, स्पर्म के पास भी यहाँ पर क्या होता है, न्यूक्लियस होता है जिसमें क्रोमोसोम होता है। इन दोनों का यहाँ पे फर्टिलाइजेशन होता है और एक जाइगोट बनता है। जाइगोट के पास मम्मी का भी कंटेंट है, पापा का भी कंटेंट होता है। जाइगोट के पास यहाँ पर मम्मा का भी न्यूक्लियस होता है और पापा का भी न्यूक्लियस होता है, दोनों का ही यहाँ पे न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है। मेन यहाँ पे क्या प्रेजेंट होता है, यहाँ पे दोनों का न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है, मम्मा का भी न्यूक्लियस है, पापा का भी न्यूक्लियस है। और फर्टिलाइजेशन होके जो बचता है उसको हम क्या बोलते हैं, जाइगोट बोलते हैं। यहां पर ये किसके क्रोमोसोम हो गए, अब हम बोल सकते हैं कि जाइगोट के क्रोमोसोम हो चुके हैं, क्योंकि मम्मा और पापा के दोनों के हैं। लेकिन अब ये जो बच्चा है ये दिखेगा कैसे, या इसका कोई स्पेसिफिक फिनोटाइप जो है वो डिपेंडेंट नहीं है कि इसके पास क्या क्रोमोसोम है, वो इस पे भी डिपेंडेंट नहीं है कि स्पर्म से क्या क्रोमोसोम आए थे, वो डिपेंडेंट है कि मम्मी का जो अंडा है, एग है, उसके जो न्यूक्लियस है उसमें क्या क्रोमोसोम है। अगर हम यहाँ पे देखें, यहाँ पर ये जो एग है ना, वो यहाँ पर बहुत ही चालाकी वाला काम करता है। क्या होता है, हम नॉर्मली देखें तो इस तरीके से डीएनए होता है, डीएनए जो है वो क्या करेगा, ट्रांसक्राइब करता है जिससे आरएनए बनता है, और आरएनए जो है वो ट्रांसलेट करता है जिसकी वजह से प्रोटीन बनता है। ये सब बेसिक है, हमें पता है। ये जो प्रोटीन होता है ये हमारे पूरे स्ट्रक्चर को बनाता है, हमारी हर एक चीज को प्रोटीन ही तो बनाता है। अब हुआ क्या, ये जो एग है ना, इसने पहले से ही प्रोटीन बना के रखे थे और इसने पहले से ही ऐसे फैक्टर्स बना के रखे थे, स्टोर करके रखे थे, बाद में बनने का वेट ही नहीं किया, इसने पहले से ही स्टोर करके रखे थे। और ये फैक्टर्स किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, बच्चे के किसी स्पेसिफिक फिनोटाइप के लिए, कि वो स्पेसिफिकली कैसे दिखेगा किसी एक चीज के लिए, उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है। तो यहां पर ये फैक्टर्स जो है ये ऐसे के ऐसे किसमें आ गए, जाइगोट में आ गए। तो अब जाइगोट जब डेवलप होगा तो उसके पास पहले से ये फैक्टर प्रेजेंट है, पहले से ये चीज प्रेजेंट है, तो ये डिटरमाइन कर देगी कि अब यहां पर जो बच्चा है वो कैसा दिखेगा। स्पर्म का न्यूक्लियस जब तक ये सब बनाता तब तक तो सब डेवलपमेंट भी हो जाएगा। यहाँ पर जाइगोट के पास पहले से ही फैक्टर है, और जाइगोट जब तक ये चीजें बनाएगा तो पहले से ही फैक्टर प्रेजेंट है, इसको बनाने में टाइम लगेगा, तब तक ये फैक्टर डिटरमाइन भी कर देंगे कि बच्चा कैसे दिखेगा।
तो यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर जो न्यूक्लियस था, किसका न्यूक्लियस था, एग का न्यूक्लियस था, उसके पास यहाँ पे फैक्टर्स थे जिन्होंने क्या डिटरमाइन किया, जिन्होंने यहाँ पे ऑफस्प्रिंग का फिनोटाइप डिटरमाइन किया कि वो कैसे दिखेगा वो डिटरमाइन किया। तो इस कंडीशन में मैं क्या कह सकती हूँ कि मदर का जो जीनोटाइप है वो डिटरमाइन कर रहा है ऑफस्प्रिंग के फिनोटाइप को, कि यहाँ पर जो बच्चा है वो कैसा दिखेगा। ये किस पे डिपेंडेंट है, सिर्फ और सिर्फ मम्मा के जीनोटाइप पे, ना पापा का जीनोटाइप ना बच्चे के खुद का जीनोटाइप भी नहीं। जैसे कि वो मैंने अभी मार्केट वाली बात की थी ना कि बच्चे को खुद को क्या पसंद है, नहीं, जो मम्मी को पसंद है वही लेना पड़ेगा। तो ऐसे ही जो यहाँ पर मम्मा का जीनोटाइप है वो डिपेंड करेगा, वो डिटरमाइन करेगा बच्चे के फिनोटाइप पे। ऐसी कंडीशन यहाँ पर स्नेल्स में देखी भी जाती है। आप लोगों ने स्नेल्स मुझे लगता है पक्का देखा होगा, स्नेल हमारे घर में भी रहते हैं, हम बजाते भी हैं, शंख जो है हम बजाते भी हैं। तो यहाँ पर स्नेल्स जो होते हैं उनकी दो कॉइलिंग होती है, एक होता है राइट हैंडेड कॉइलिंग और एक होता है लेफ्ट हैंडेड कॉइलिंग। दो तरीके की कॉइलिंग यहाँ पे प्रेजेंट होती है। अगर हम यहाँ पे देखें राइट हैंडेड कॉइलिंग जो है वो लेफ्ट हैंडेड कॉइलिंग के ऊपर कैसी होती है, डोमिनेंट होती है। तो कैपिटल डी यहाँ पे राइट हैंडेड कॉइलिंग के रखेगा और स्मॉल डी यहाँ पे लेफ्ट हैंडेड कॉइलिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। अब समझे मैंने कहा यहाँ पर पेरेंट्स थे, इस तरीके से पेरेंट्स थे, ये समझो पापा था, ये समझो मम्मी है, दोनों ही कैसे हैं, दोनों ही डेक्स्ट्रल हैं। आइए अगर हम यहाँ पर इनके बच्चे करें तो कैसे होगा, एक होगा कैपिटल डी कैपिटल डी, एक होगा कैपिटल डी स्मॉल डी, एक होगा कैपिटल डी स्मॉल डी और एक होगा capital D small D, sorry एक होगा स्मॉल डी स्मॉल डी। यहां से स्मॉल डी आया और यहां से स्मॉल डी आया। तो ये जो है ये ऑफस्प्रिंग का जीनोटाइप है, लेकिन ऑफस्प्रिंग के पास जीनोटाइप क्या है वो मैटर करता है। तुम्हें क्या चीज पसंद थी वो मैटर की नहीं, मम्मा को क्या पसंद आई वो मैटर है। तो यहाँ पर बच्चों का जो जीनोटाइप है वो हमें देखना ही नहीं है, फादर के, फादर को तो देखना ही नहीं है। इनफैक्ट मम्मा का यहाँ पर हमें फिनोटाइप भी नहीं देखना, मम्मा का सिर्फ और सिर्फ क्या देखना है, जीनोटाइप। मम्मा का जी, जो जीनोटाइप होगा उस हिसाब से ऑफस्प्रिंग का फिनोटाइप लिख देंगे। मम्मा के पास कैपिटल डी है तो बच्चा कैसा हो जाएगा, डेक्स्ट्रल, क्योंकि यहाँ पर कैपिटल डी की वजह से डेक्स्ट्रल होता है, कैपिटल डी डोमिनेंट है। डेक्स्ट्रल का मतलब क्या है, राइट हैंडेड कॉइलिंग, और लेफ्ट हैंडेड कॉइलिंग का मतलब होता है सिनिस्ट्रल, सिनिस्ट्रल। सिमिलरली अब समझो ये एफ वन जनरेशन थी। अब मैंने क्या किया, एफ वन जनरेशन का सेल्फ क्रॉस करवाया, यानी कि यहाँ पर जो बच्चे मिले उन्हीं में मैंने क्या करवा दिया, क्रॉस करवा दिया। तो समझो मैंने इन दोनों को उठाया, ये है कैपिटल डी स्मॉल डी, ये है स्मॉल डी स्मॉल डी, ये समझो है पापा, ये समझो है मम्मी। अभी यहाँ पर ये भी डेक्स्ट्रल है और ये भी डेक्स्ट्रल है, ये दोनों डेक्स्ट्रल क्यों है, क्योंकि भाई मुझे यहाँ पे मिले हैं डेक्स्ट्रल, एफ वन जनरेशन में मुझे मिले थे डेक्स्ट्रल, इसलिए डेक्स्ट्रल है। अब अगर मैं इनको क्रॉस करवाऊंगी तो यहाँ पे क्या आएगा, capital D small D, capital D small D, small D small D, small D small D.
अब सारे बच्चे कैसे होंगे? क्या कुछ भी डिपेंड करता है? क्या हमें ये देखना है, क्या हमें ये देखना है? नहीं, हमें सिर्फ और सिर्फ देखना है मम्मा का जीनोटाइप कैसा है। मम्मा का जीनोटाइप है स्मॉल डी स्मॉल डी, यानी कि यहाँ पे सारे के सारे ऑफस्प्रिंग कैसे होंगे? स्मॉल डी स्मॉल डी है तो ऑब्वियस सी बात है सिनिस्ट्रल होंगे। Very good, it will be sinistral. बाकी कुछ भी डिपेंड नहीं करता, बाकी सब चीजों में आंखें बंद कर लो, सिर्फ और सिर्फ मम्मी का जीनोटाइप देखो, मम्मी का जीनोटाइप देखो, और जो भी दिखे वो फिनोटाइप लिख दो बच्चे का, बाकी नथिंग मैटर्स, क्योंकि मम्मी का जो एग है उसने पहले से ही फैक्टर्स को स्टोर करके रख रहा है जो कि बच्चे के फिनोटाइप के लिए रिस्पॉन्सिबल होगा। सो आई होप गाइस आप लोगों को समझ में आ गया होगा Maternal Effect क्या होता है। Maternal Effect किसकी वजह से होगा? न्यूक्लियस के, अंडे का जो न्यूक्लियस है उसी के जीन्स के वजह से हो रहा है। So guys I hope this video was really helpful for you. अगर आपका कोई दोस्त जेनेटिक्स की तैयारी कर रहा है तो उसके साथ जरूर शेयर करना इस वीडियो को। Thank you so much guys for watching this video. Take care, bye bye. Do not forget to subscribe my channel.